इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कैसे आप अपना रेसिडेंट सर्टिफिकेट यानी कि आवासीय प्रमाण पत्र आप कैसे घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से आप बना सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आप भी अपना रेसिडेंट सर्टिफिकेट को आप बनाना चाहते हैं तो उससे पहले मैं आपको बता दूं कि रेसिडेंट सर्टिफिकेट बनाने के लिए आपका कौन कौन सा डॉक्यूमेंट की आवश्यकता होती है और किस प्रकार से आप अपना डॉक्यूमेंट को इसमें अपलोड करेंगे और आप अपना रेसिडेंट सर्टिफिकेट को कैसे अपना हाई लेवल यानी कि डीसी या फिर एसडीओ लेवल या फिर आप सीओ लेवल का कैसे अपना रेसिडेंट सर्टिफिकेट को आप बना सकती हैं। अगर आपको ये सारा कुछ आपको जानना है तो आज की इस वीडियो में आपको मैं फुल प्रोसेस बताने वाला हूं, तो जानने के लिए बने रहेंगे इस वीडियो को एंड तक। तो चलिए शुरू करते हैं। सो ओके गाइस, सबसे पहले आपको अपनी मोबाइल फ़ोन का गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है एंड ओपन करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे टैप करना है Jharseva dot Jharkhand dot G O V dot in. तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं टैप कर चुका हूँ। लिखने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे सर्च पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके पास इस प्रकार से यहाँ पे इंटरफेस ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पे ट्रिपल डॉट वाले बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे डेस्कटॉप साइड वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो डेस्कटॉप साइट पर करने के बाद यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आप झार सेवा का वेबसाइट पर अगर आप पहली बार आए हैं, सबसे पहले आपको यहाँ पे रजिस्टर your self के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर अपना यूजर आईडी एंड पासवर्ड को आपको क्रिएट कर लेना है। यूजर आईडी एंड पासवर्ड को क्रिएट करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो भी वहाँ पर यूजर आईडी एंड पासवर्ड को आप बनाते हैं, उसी यूजर आईडी एंड पासवर्ड को आपको इसमें फिलअप करना है। इसके बाद इस कैप्चा को इस बॉक्स के अंदर फिलअप करके आपको सिंपली यहाँ पे लॉगिन वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर लॉगिन के ऊपर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सर्विस प्लस का ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाता है। इसी वेबसाइट के मदद से आपको यहाँ पर अपना लोकल रेसिडेंट सर्टिफिकेट या फिर अपना इनकम सर्टिफिकेट या फिर आप कास्ट सर्टिफिकेट के लिए आप ऑनलाइन आवेदन करके आप बना सकते हैं। उससे पहले आपको यहाँ पर अप्लाई फॉर सर्विसेज वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे व्यू ऑल अवेलेबल सर्विसेज के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ प्रोसेसिंग होता है। कुछ प्रोसेसिंग होने के बाद आपके पास इस प्रकार से यहाँ पे इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है issue of local resident certificate. तो आपको सबसे पहले issue of local resident certificate वाले ऑप्शन के ऊपर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास इस प्रकार से यहाँ पे इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सबसे फर्स्ट में यहाँ पर आपका पर्सनल डिटेल्स आपसे मांगा जा रहा है। तो आपको यहाँ पर बहुत ही ध्यान से यहाँ पर सभी को एक बार आपको पढ़ के यहाँ पर फॉर्म को आपको समझ लेना है। इसके बाद ही अपना फॉर्म को आपको फिलअप करना है। अपना फॉर्म को एक बार देख के समझने के बाद अब हम लोग यहाँ पर अपना फॉर्म को भरना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर ऑप्शन एक दिया हुआ है नॉर्मल एंड तत्काल। तो अगर आप यहाँ पर तत्काल पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका एक रीजन को यहाँ पर डालना होता है। इसके अलावा यहाँ पर एक आपका डॉक्यूमेंट को भी अपलोड करना होता है। तो यहाँ पर हम लोग अपना रेसिडेंट सर्टिफिकेट को नॉर्मल के माध्यम से बनाने वाले हैं। यहाँ पर हम लोग सिंपली नॉर्मल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है फुल नेम ऑफ अप्लीकेंट। यहाँ पर अपना अप्लीकेंट का फुल नेम को आपको डाल देना है। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है full name of applicant in local language यानी कि यहाँ पर अपना नाम को आपको हिंदी में फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर आपका जेंडर आ जाता है, अपना यहाँ पर जेंडर को आपको सिलेक्ट कर लेना है। जेंडर को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर को आपको फिलअप करना है। यहाँ पर ईमेल आईडी को भी आप डाल सकते हैं, अदरवाइज छोड़ भी सकते हैं क्योंकि ये ऑप्शनल है। इसके बाद यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ को आपको सिलेक्ट करना है। डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करने के लिए आपको सिंपली इस वाले कैलेंडर के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे एक कैलेंडर यहाँ पर ओपन हो जाएगा। इसी कैलेंडर के माध्यम से यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ को आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर मैं इसी कैलेंडर के माध्यम से डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट कर लेता हूँ, आपको भी यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। अपना डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करने के बाद अब हम लोग यहाँ पर नीचे आ जाएंगे। आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है रिलेटिव डिटेल्स। तो आपको सिंपली यहाँ पे प्लीज सिलेक्ट वाले बॉक्स के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर मैं सोन ऑफ वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता हूँ क्योंकि यहाँ पर मुझे अपना फादर का नाम को डालना है। सोन ऑफ के ऊपर क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर मैं अपना फादर का नेम डाल दूंगा। अपना फादर नेम डालने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है परमानेंट एड्रेस ऑफ अप्लीकेंट। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आपका आधार कार्ड में जो भी एड्रेस दिया हुआ है सेम उसी एड्रेस को आपको इस बॉक्स के अंदर फिलअप कर देना है। एड्रेस को फिलअप करने के बाद आपको यहाँ से अपना स्टेट का नाम आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम आपको सिलेक्ट करना है। जो भी आप अपना डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं उसी डिस्ट्रिक्ट का नाम यहाँ से आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से अपना सब डिवीजन का नाम को आपको सिलेक्ट करना है। इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो भी यहाँ पर सब डिवीजन है सब डिवीजन का नाम को आपको सिलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ से अपना लोकेशन को आपको सिलेक्ट करना है। लोकेशन को सिलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर प्लीज सिलेक्ट वाले बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर आपको रूरल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से अपना पुलिस स्टेशन का नाम आपको डालना है। इसके बाद आपका पोस्ट ऑफिस के नेम डाल देना है। इसके बाद यहाँ पर अपना ब्लॉक नेम डालना है। इसके बाद आपका ग्राम पंचायत नेम डाल देना है। इसके बाद यहाँ पर अपना विलेज नेम, इसके बाद यहाँ पर अपना पिन कोड को आपको फिलअप कर देना है। तो यहाँ पर मैं फटाफट अपना सभी डिटेल्स को फिलअप कर लेता हूँ, आपको भी यहाँ पे फिलअप कर लेना है। अपना प्रेजेंट एड्रेस को फिलअप करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है पंचायत सेवक डिटेल। तो आपको इसी प्रकार से इसे छोड़ देना है, इसको ब्लैंक ही छोड़ देना है क्योंकि ये ऑप्शनल है, इसको आपको फिलअप नहीं करना है। इसके बाद अब आपको सिंपली यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है लोकल रेसिडेंट्स क्लेम डिटेल्स। आपको सिंपली इस सभी डिटेल्स को आपको यहाँ पर पढ़ के आपको समझ के आपको सिंपली इस वाले बॉक्स पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको सिंपली यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है यूजिंग अथॉरिटी का। देखने के लिए सिंपली इस वाले बॉक्स पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ आ चुका है सब डिवीजन ऑफिसर, यानी कि आपका जो सर्टिफिकेट बनने वाला है एसडीओ लेवल तक का बनने वाला है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद अब आपको सिंपली यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद लिखा हुआ है डिक्लेरेशन बाय अप्लीकेंट। आपको सिंपली इस सभी प्रश्न को आपको पढ़ के यहाँ पर यस नो में आंसर आपको दे देना है। इसी प्रकार से यहाँ पर और कई सारे यहाँ पर आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो यहाँ पर सभी में यस या फिर नो के माध्यम से आपको यहाँ पर सभी को आंसर दे देना है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं अपना डिक्लेरेशन का सभी प्रश्न का यहाँ पर यस या फिर नो के माध्यम से यहाँ पर मैं सभी का आंसर दे चुका हूँ। आपको भी सेम इसी प्रकार से यहाँ पर आंसर को आपको दे देना है। इसके बाद अब आपको सिंपली यहाँ पर I agree वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद अब यहाँ पर आपके पास इस कैप्चा को इस बॉक्स के अंदर फिलअप करके यहाँ पर सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने से पहले आपको फिर से अपना सभी डिटेल्स को बहुत ही ध्यान से आपको देख लेना है कि आपका दिया हुआ सभी डिटेल सही है या फिर कुछ गलत तो नहीं हो चुका है। तो यहाँ पर आपको अपना फिर से डॉक्यूमेंट को आपको यहाँ पर ध्यान से देख लेना है। इसके बाद अब आपको सिंपली इस वाले कैप्चा को इस बॉक्स के अंदर आपको फिलअप करके आपको सिंपली यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट के ऊपर आप क्लिक करते हैं तो आपके पास इस प्रकार से यहाँ पे इंटरफेस ओपन हो जाता है। अब आपको सिंपली यहाँ पे अटैच एनेक्सर के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर कुछ प्रोसेसिंग होगा, फुल प्रोसेसिंग आपको यहाँ पर होने देना है। फुल प्रोसेसिंग होने के बाद अब आपको यहाँ पर अपना डॉक्यूमेंट को इसमें अटैच करना है। तो आपको कौन कौन सा यहाँ पर अपना डॉक्यूमेंट को आपको अटैच करना है, जैसे कि आप सबसे फर्स्ट में यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है सेल्फ डेकोरेशन, तो आपको सिंपली यहाँ पे सिलेक्ट वाले बॉक्स पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे सिलेक्ट डेकोरेशन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका Niwas Praman पत्र का जो भी यहाँ पर फॉर्म होता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पे Niwas Praman पत्र का फॉर्म और मैं इस प्रकार से यहाँ पर पीडीएफ फाइल में बना चुका हूँ। आपको इसी प्रकार से लोकल रेसिडेंट सर्टिफिकेट का जो फॉर्म है इसी प्रकार से आपको पीडीएफ बना करके आपको अपना मोबाइल फोन के अंदर सेव करके आपको रख देना है। इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे चूज फाइल के ऊपर क्लिक करके आपका Niwas Praman पत्र का जो भी फॉर्म है, जो भी फाइल में आप रखे हैं, इसमें यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। इसके बाद आपको फिर से यहाँ पे सिलेक्ट वाले बॉक्स ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद लेटर ऑफ लेटेस्ट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे कि आप यहाँ पर बगल में आप देख सकते हैं कि जो भी आपका जमीन का जो खतियान एंड जो रसीद होता है आपको इसी प्रकार से यहाँ पर स्कैन करके आपको पीडीएफ फाइल में आपको सेव कर देना है। और हाँ, आपका पीडीएफ का जो फाइल है दो एमबी से कम होना चाहिए, तभी जाकर के आपका जो पीडीएफ फाइल है इसमें आपका अपलोड होगा। तो यहाँ पर आप अपना जमीन का रसीद एंड खतियान को आपको इसमें अपलोड करना है। अपलोड करने के लिए फिर से आपको चूज फाइल वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका डॉक्यूमेंट को जो भी फाइल में रखे हैं इस फाइल के माध्यम से आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। अपना डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है रेसिडेंशियल प्रूफ, तो आपको इसमें कौन सा डॉक्यूमेंट को अपलोड करना है। अपना डॉक्यूमेंट को यहाँ पर सिलेक्ट करने के लिए आपको सिंपली सिलेक्ट वाले बॉक्स पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके पास voting card, telephone bill, password, other supporting document, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी बिल, इसके बाद आपका यहाँ पर राशन कार्ड भी डॉक्यूमेंट को आप अपलोड कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर मुझे अपना आधार कार्ड को अपलोड करना है।
डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अपना आधार कार्ड को आपको अपलोड कर देना है। अपना आधार कार्ड को अपलोड करने के बाद अब आपको सिलेक्ट वाले बॉक्स के ऊपर आपको फिर से यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपका जो खतियान एंड जो रसीद का जो पीडीएफ है उसी पीडीएफ को आपको इसमें भी अपलोड कर देना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मैं अपना सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दिया हूँ। यहाँ पर मैं आपको फिर से बता देना चाहूंगा कि यहाँ पर मैं सबसे फर्स्ट में अपना Niwas Praman Patra का फॉर्म को अपलोड किया। इसके बाद लेटर ऑफ प्लेडेस में अपना मैं खतियान एंड रसीद को अपलोड किया हूँ। इसके बाद यहाँ पर मैं अपना रेसिडेंट प्रूफ में अपना आधार कार्ड और अपना फादर का आधार कार्ड को अपलोड किया हूँ। इसके बाद यहाँ पर मैं document in evidence of claim for local resident में यहाँ पर मैं अपना खतियान एंड यहाँ पर मैं अपना रसीद को भी अपलोड कर दिया हूँ। आपको भी सेम इसी प्रकार से अपना सभी डॉक्यूमेंट को आपको अपलोड करना है। अपलोड करने के बाद अब आपको सिंपली यहाँ पे सेव एंड एक्सर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे यहाँ पे सेव एंड एक्सर वाले ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ प्रोसेसिंग होता है। तो यहाँ पर आपको कुछ देरी तक आपको वेट कर लेना है। इसके बाद ही आप आगे का प्रोसेस यहाँ पर आप कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आपका सभी डॉक्यूमेंट अपलोडिंग प्रोसेस यहाँ पर पूरा हो जाता है तो आपके पास इस प्रकार से यहाँ पे इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो यहाँ पर आपको देख लेना है कि आपका सभी डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड हुआ है या फिर नहीं। आपका यहाँ पर सभी डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड हो जाते हैं तो आपके पास इस कलर का यहाँ पर सभी ऑप्शन आ जाते हैं। तो डॉक्यूमेंट को अपलोड होने के बाद अब आपको सिंपली यहाँ पे फाइनल सबमिट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर भी कुछ प्रोसेसिंग होता है, तो यहाँ पर भी आपको थोड़ा वेट करना है। फुल प्रोसेसिंग होने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका इंक्लोगमेंट स्लिप यहाँ पे जनरेट होकर के आ चुका है। अब आपको सिंपली यहाँ पर नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपका एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर यहाँ पर जनरेट होकर के आ चुका है। आप इसी नंबर के माध्यम से अपना रेसिडेंट सर्टिफिकेट का स्टेटस को आप ट्रैक कर सकते हैं। अब आपको अपना इंक्लोमेंट स्लिप को प्रिंट आउट कर लेना है या फिर आप एक्सपोर्ट टू पीडीएफ के ऊपर क्लिक करके अपना पीडीएफ फाइल में इसे आपको सेव कर लेना है। सो गाइज आशा करता हूँ कि अब अपना रेसिडेंट सर्टिफिकेट को अब आप बना सकते हैं। तो अगर इस वीडियो में दिया हुआ जानकारी अगर आपको पसंद आया होगा तो गाइज इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो फ्रेंड्स चलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।